नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज एक बार फिर से जाकिर नाइक का वीडियो आया है। जाकिर नाइक ने पाकिस्तान में खलबली मचा रखी है और सारे यूट्यूबर्स भी उस पर वीडियो बना रहे हैं क्योंकि खलबली मची हुई है। तो निमरा अहमद का वीडियो है, जाकिर नाइक का फीमेल टीवी एंकर्स का शिकार, 20 मिनट्स देख के हलचल नहीं हुई तो मर्द बीमार। तो जी हाँ, ये बयान बड़ा ही वायरल हो रहा है भाई, जिसमें जाकिर नाइक ने कहा कि भाई अगर टीवी पर आकर एक महिला एंकर न्यूज़ पढ़ रही है और उसको देखने के 20 मिनट के बाद भी अगर मर्द को कुछ होता नहीं है, हलचल नहीं मचती है, तो फिर वो बीमार है। <laughs> सही प्लांट किया है इंडिया ने जाकिर नाइक को पाकिस्तान, बिल्कुल सही प्लांट किया। चलिए देखते हैं पाकिस्तान की आवाम क्या कहती है।
नहीं, ऐसा तो पता नहीं, आप आप कह रही है किस चैनल पे आपने यह सुना है? किसके चैनल?
आपने नहीं सुना?
मेरे मेरे इल्म में तो अभी इस चीज़ का नहीं है।
ये जीएनएन का इंटरव्यू है, उनका अपना इंटरव्यू है जी।
मैंने जी एन चैनल पे अगर उन्होंने ऐसी बात की तो वैसी बात तो उनको करनी नहीं चाहिए थी जो अगर की है। ऐसे तो नहीं है हर बंदा जिसको जी मज़हब के अंदर आपने ज़िंदगी गुजारनी है। आप हम जा, जाते हैं कल को यही बातें बच्चों को पता लगी बच्चों का मुस्तकबिल ख़राब है, ऐसे है कि आप अब किसी को डिनाई नहीं कर सकते कि जिस तरह आप किसी को उसके ऊपर लगाएं जी आप ऐसे नहीं हैं, आप ऐसे नहीं, आप देखेंगे हम आपके देखो जी हर इंसान शादियों पे भी जाता है, वैसे भी है। मैं कहा अब ये तो नहीं है कि आप किसी को देखते रहो, आपकी हाँ, कोई चीज़ ऐसी एक्टिविटी आपके अंदर हो तो तब भी है, तो ये तो फिर आप यहाँ तो रहने का माशरा ही नहीं रहेगा। आप ऐसे तो फिर तो हर बंदा इंसान से जानवर बन जाएगा।
नहीं, ये बताएं 20 मिनट तक लड़की को देखो मेकअप में टीवी पे आपको कुछ ना हो, आप डॉक्टर के पास जाएं, क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है?
हाँ जी। नहीं, स्टेटमेंट तो ये गलत है, ये स्टेटमेंट से हो देनी नहीं चाहिए। क्यों दी है ये उनको जाकिर नाइक को पता होगा ये ऐसी क्यों दी है, हमें तो इस चीज़ का नहीं है। मैं ये तो आपने बताया कि आपसे आप तो सबसे से पूछ रहे हैं कि आप तो कह रही हैं कि जीएन पे दिया, अगर जीएन चैनल है कि
लो मेन स्ट्रीम मीडिया का चैनल है, क्या बात कर रहे हैं?
वो चैनल है तो फिर उन्होंने ऐसी बात की है, लेकिन आपके नॉलेज में हमें तो आप आपसे अभी सुनने को मिल रहा है कि
बात बताएं, मैं आपके सामने खड़ी हुई हूँ, मैं अभी मेकअप में हूँ, आपको कुछ कुछ हो रहा है?
हाँ जी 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 नहीं कुछ है ऐसी तो कोई ऐसी बात नहीं, हम तो ये
फिर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए अकॉर्डिंग टू जाकिर नाइक।
नहीं वो तो उन्होंने जाए, लेकिन हम तो हम क्यों डॉक्टर के पास जाएं? वैसे ये तो नहीं है कि आपको देखने से हम डॉक्टर के पास चले जाएं, अगर ना देखें देख लो आ, कोई एहतराम भी कोई चीज़ होती है, ये तो नहीं है।
हाँ, ये चीज जबरदस्त जबरदस्त।
अब आप एहतराम को भूल जाएं, हर चीज़ करें। देखो तो घरों में माएँ बहनें इज्जत हम सबका काम मेरे तो ऐसा मेरे तो हर वक्त ही लेडीज़ के साथ मेरा शोभा है। मुझे तो बीस पच्चीस साल हो गए घरों में काम करते हुए, हम तो इस तरह करें तो फिर तो हम इतनी हालचाल ही मचा दें।
अब ये तो नहीं है कि आप हलचल ना मचे तो फिर काफ़ी इंसान को अपनी लिमिट में कंट्रोल लिस्ट भी होना चाहिए। ये तो नहीं आप और कंट्रोल लिस्ट से बाहर चले जाए, आप हर इंसान को अपनी फीलिंग बताते रहें।
सबसे पहले आता है नफ्स का जिहाद।
जी ना, वो तो ये करेंगे तो तब भी है। आप किसी को कहना ये तो देखो कि सबके आप ये नहीं है कि हम आपको करते रहे हैं। उनकी बात में भी ये कुछ है कि उन्होंने इंटरव्यू ऐसा दिया क्यों दिया, लेकिन नहीं होना चाहिए।
भाई इससे पहले उन्होंने कहा गैर शादीशुदा औरतें जो है वो बाजारी हो जाती हैं। फिर इसके अलावा उन्होंने कहा कि सीएम सुन लें,
नहीं, वो तो हर बंदे की है, ये तो नहीं है कुछ इंसान की मजबूरियाँ भी होती है, ये नहीं है सारी बाजारी हो जाए।
नहीं उन्होंने मजबूरी को नहीं, उन्होंने कहा गैर शादीशुदा लड़कियां बाजारी हो जाती हैं, बन जाती है, पब्लिक प्रॉपर्टी हो जाती हैं वो।
हाँ जी, वो अपने वो तो बस वो उन्होंने हर बंदे की अपनी है, जो दे दे आप उसके पीछे लग गए। मैं कहूँ जी वो ए, कुत्ता आपका कान ले गया, आप अपने कान को देखनी है, कुत्ते के पीछे भाग जाए, ये तो वो बात हो गई है ना। हम आपको अगर हम आपके साथ बात कर रहे हैं, इसका ये तो नहीं मतलब है कि हम अपना अखलाक का दायरा ही भूल गए हैं।
ये बताइएगा पाकिस्तान के अंदर हमारी सीएम पंजाब है मरियम नवाज, उन पर भी अटैक करने से बाज नहीं आए कि मर्द मर गए थे, औरत को बना दिया आप लोगों ने सीएम।
जी जी नहीं, वो खुशी की बात है, ये तो नहीं है औरतें बन नहीं सकती, औरतें हम हमसे अच्छा काम करने वाली हैं, जॉब करती हैं, हर चीज़ है। हम उनको उनको भी रियासत हमारा इस्लाम उनको भी हकूक़ बराबरी के हकूक़ देता है।
हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
वो माँ और मर्दों के शाना बशाना काम करती है, हम उनको तो नहीं कर सकते। बाज़ ऐसे भी हैं जिनकी कोई फैमिली को कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है, वो अब काम भी ना करें।
हाँ।
ये माशरे को हमारा इस्लाम तो उनको बुरा भला नहीं कहता ना, या हमारा ना बात लोग कहते हैं, कह, कहने वाले से कुछ नहीं होता है।
हाँ।
अब ये कहता है जग बीती है क्या खुद बीती है। अगर आपके साथ कोई आपको फैमिली कोई सपोर्ट नहीं मिल रही, आप अगर जॉब कर रही हैं या कुछ कर रही हैं, आप आप इंटरव्यू कर रही है मेरा या कुछ वैसे आप कर रही है, आपको कोई शौक तो नहीं है कोई इंसान की?
नहीं मुझे शौक है,
नहीं, कई शौक होता है, कई की मजबूरी भी होती है, ये नहीं आती है कईयों के नहीं सपोर्ट फैमिली।
मैंने डिग्री हासिल की है मीडिया की, अब मैं डिग्री घर में लटकाने के लिए तो मैंने हासिल नहीं की है ना, मैं अपना कमा रही हूँ, मैं खुद स्टेबल हूँ, मैं इंडिपेंडेंट हूँ, मैं किसी पर डिपेंडेंट नहीं हूँ।
जी आपकी नहीं, वो वो चीज़ आपकी बात ठीक है, आप इंडिपेंडेंट है तो आप कहाँ इंटरव्यू कर रही हैं, आप लो, लोगों के साथ मर्दों के शाना बशाना आप काम कर रही हैं, ये अच्छी बात है।
हाँ
ये तो नहीं है कि आपको आप देखना वाला आप किसी को बुरा भला तो हम कहने नहीं, जिस तरह वो उन्होंने कहा है, लेकिन ये बात तो नहीं कह, कहनी चाहिए थी कि आप इसमें क्या साबित करना चाह रहे हैं।
जाकिर।
चलिए, कम से कम पाकिस्तान का एक जो मर्द है अभी तक, कम से कम उसने अच्छी बात बोली कि एक तो अपना भी ख्याल करना चाहिए। ये जरूरी नहीं है ना कि मैं हर किसी को देख के हलचल मचाता रहूं। क्यों भाई, सेल्फ कंट्रोल कहाँ है आप में और जानवर में? यही तो फर्क है। जानवर कंट्रोल शायद नहीं कर सकते, हम तो, हमारा दिमाग इतना पावरफुल है ना कि चीजें कंट्रोल हो जाती हैं और हम करते हैं ना।
लेकिन इसमें सारा दोष महिलाओं को दे देना कि महिला बाजारू है तो महिला ऐसी है तो महिला वैसी है। अरे भाई आप कैसे हैं, आप कैसे हैं? तभी मुझे लगता है कि जितने ये मुस्लिम कंट्रीज के लोग हैं, जब ये वेस्टर्न कंट्रीज में जाते हैं और वहां पर महिलाओं को छोटे कपड़े पहनते हुए देखते हैं, तो चूंकि उन लोगों को आदत नहीं है तो उनके अंदर हलचल मचने लगती है और फिर वो जो मन करे वो कर देते हैं, फिर वो लात खाते हैं, फिर वो पकड़े जाते हैं, फिर गिरफ्तार किए जाते हैं। तब उनको लगता है कि नहीं हमारे यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। अबे तेरे यहाँ दिक्कत है, इधर दिक्कत नहीं है, इधर वैसी सोच नहीं है, इधर लोगों को अपनी लिमिट्स पता है।
जो उनका लेवल है ना, उस लेवल पे जो उन्होंने बात की है उस लेवल के हिसाब से ये बात नहीं बनती, ठीक है। ये डिपेंड करता है अब आप क्या देख रहे हैं, अब आप औरत को देख रहे हैं या आप न्यूज़ सुन रहे हैं, डिपेंड
क्या लेवल है वैसे जाकिर नाइक का, क्या लेवल है? ये लेवल है कि जाकिर नाइक जब इंडिया से भागा तो उसे अपने यहां रखने वाले कंट्रीज नहीं मिल रही थी। आपको यकीन नहीं हो रहा है, स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं। ये मलेशिया के पीएम ने कहा था उस वक्त कि और कोई देश जाकिर नाइक को रखने को तैयार नहीं है, तो उसमें मुसलमान कंट्रीज भी होंगी। तो मलेशिया ने मजबूरी में रखा हुआ है, ये उस वक्त की खबर है। तो आप इसे समझ सकते हैं कि उसका लेवल क्या है। गटर के लेवल का आदमी है वो, गटर के लेवल का, इसलिए भागा है वो यहां से। अरे भाई और भी लोग तो तबलीग कर रहे हैं यहां पर भारत में, कितने मौलाना है जो तबलीग कर रहे हैं, वो लोगों को कन्वर्ट कर रहे हैं, उन्हें तो नहीं भगाया जा रहा है यहां से, उनकी पीढ़ियां यहीं रह गई, अभी भी कर रहे हैं। भारत में भी मुसलमान तबलीग करते हैं ना भाई, कौन भगा रहा है उनको? लेकिन जाकिर नाइक क्यों भागा? वो तबलीग की वजह से नहीं भागा है, वो भागा है अपने बुरे कर्मों की वजह से, वो भागा है अपने क्राइम की वजह से। उस पर केस चल रहा है भारत में, उस पर मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप हैं, 28 मिलियन डॉलर्स या कुछ इतने का। भारत की इतनी बड़ी एजेंसी इन्फोर्समेंट डायरेक्टर उसके ऊपर केस चला रही है, उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और वो भाग गया।
डिपेंड है, आप पॉइंट है ना, आपने न्यूज़ सुननी है या औरत देखनी है। आप औरत देख रहे हैं फिर तो आपका माइंड जाएगा ही, वो तो आपका एक फतूर है ना जहन का, बंदा जो भी है, यानी एक नॉर्मल शरीफ आदमी भी अगर देखेगा किसी औरत को होता है। लेकिन एक आप जब न्यूज़ सुन रहे हैं तो न्यूज़ सुने, औरत को ना देखें, वो तो आप पे डिपेंड करता है ना। आप औरत को देखेंगे तो फिर वो ज़ाहिर बात है वो तो फिर आ, बनता है।
तो जो न्यूज़ सुन तो जो न्यूज़ सुनते हैं औरत को नहीं देखते उनको फिर डॉक्टर के पास जाना चाहिए जाकिर नाइक के मुताबिक।
बात ये है कि जब आ, मैंने बताया ना कि दो पॉइंट है। अगर आप न्यूज़ सुन रहे हैं तो फिर तो डॉक्टर का काम ही नहीं बनता। अगर आप औरत को देख रहे हैं ना फिर जाना चाहिए, <laughs> दोनों तरह से जाना चाहिए।
अच्छा,
मतलब आप एक आप न्यूज़ सुन रहे हैं या औरत देख, हाँ बात वो है कि डिपेंड करता है आपके माइंडसेट पे, आपका माइंडसेट क्या है।
जाकिर नाइक ने उल्टा बोल दिया है। जब से आए हैं पाकिस्तान के अंदर बड़ी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। अब उन यूथ भी उनकी मुखालफत पर उतर आई है, पाकिस्तान के मौलवी भी उनकी मुखालफत पर उतर आए हैं कि ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों दिखा रहे हैं। पहले इन्होंने एक दसवीं क्लास की बच्ची को रिप्लाई देते हुए कहा कि जो अनमैरिड लड़कियां होती हैं वो बाजारी होती हैं, बाजारी औरतें होती हैं। फिर उन्होंने सीएम पंजाब पर जो है वो एक तरह का वार कर दिया, कहा कि मर्द बन गए, मर गए थे, एक औरत को सीएम बना दिया है। ये कौन है भाई? ये प्रीचर है, ये कंट्रोवर्शियल आदमी है, कौन है ये?
नहीं, एक इस पे भी दो तरह की राय हैं। अगर हम अपने मज़हब की तरफ शरा की तरफ जाएं तो वैसे तो हुक्मरानी जायज़ नहीं है औरत की, लेकिन डिपेंड करता है कि वो या तो फिर उनको पढ़ाया गया है, कुछ किया गया है, फीड किया गया है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो दूसरी आपकी बात क्या थी?
मेरी बात ये थी कि वो कंट्रोवर्सीज ही
बात कह दी आपने, इतने से बात समझ में आ गई कि इस्लाम में औरतों को क्या राइट्स दिए गए हैं, लेकिन पाकिस्तान में कोई शरिया कानून थोड़ा ही ना है। लेकिन हाँ, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान तो है। फिर कैसे बेनजीर बन गई, कैसे मरियम बन गई है? बेनजीर तो पीएम बन गई। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो इस्लाम है वो कीड़े मकोड़े टाइप के लोगों के लिए है, छोटे लोगों के लिए है, जो कुछ नहीं कर सकते। न बेनजीर भुट्टो पर यह इस्लाम नाफिज होता है, ना मरियम नवाज पर यह इस्लाम नाफिज होता है। और आप लोग चुपचाप बैठकर ये देखते हैं, क्योंकि आपकी भी हिम्मत नहीं है कि इस वाले इस्लाम को जाके आप थोप दें उनके ऊपर, बोले कि नहीं इस्लाम में तो साफ मनाही है कि कोई औरत जो है वो हुक्मरान नहीं बन सकती है। हिम्मत पाकिस्तानियों, इस्लाम को बचा लो। बड़े ताबेदार बनते हो ना इस्लाम को, तो बचा लो ना इस्लाम को। मरियम नवाज को उतरवा दो कुर्सी से। लेकिन वहां तो फट लेगी तुम लोगों की, मरियम नवाज को ना उतरवा पाओगे। <laughs> हाँ बस चुप होके बैठ जाओगे, ठीक है यार अब बड़े लोगों का इस्लाम है तो उनको मानने दो, हम अपना छोटे लोगों वाला इस्लाम मानेंगे, है ना।
फैलाई जा रहे हैं। कौन है ये बंदा? ये प्रीचर कम और ये मुझे लग रहा है कि गर्ल्स पे अटैक ज़्यादा करने आया है पाकिस्तान में।
ये बात यही है, हम क्या इसके बारे में हम क्या कह सकते हैं। तो दीन दीन का आलम जो होता है ना, उसको दीन की बात करनी चाहिए, मैं इत, इतनी बात है। बाकी जो है वो पर्सनल जो है वो तो फिर ज़ाहिर बात है आप अटैक किसी पे भी कर सकते हैं आप, यानी
तो दीन की ही तो बात कर रहा है।
जाकिर नायक दीन की ही तो बातें कर रहा है वो, वो तो दीन के रेफरेंस ले लेके बातें कर रहा है, वो कहां दीन से हट के बात कर रहा है। यही तो इंटरनेट का मजा है गुरु, सारी बातें जो छुपी हुई थी जिसके लिए जाकर पढ़ना पड़ता, वो बिना पढ़े सामने आ रही हैं, क्योंकि इस्लाम के इतने बड़े बड़े आलिम जो हैं वो खुद बता रहे हैं कि हमारे इस्लाम में क्या क्या बातें हैं, ये सब लोग पूरी दुनिया जान रही है। अब आप लोगों को गुस्सा आ रहा होगा, भाई तो मैंने क्या गलत बात कही है, वो तो दीन का ही हवाला देके कह रहा है ना, जाकिर नायक तो दीन की ही लेके बात कह रहा है। अच्छा, दूसरे के दीन के बारे में कहे तो वो सही है, लेकिन अपने दीन के बारे में असली बात बताए तो वो गलत है। कैसे भाई? जिस बंदे ने दूसरे के दीन की किताबें भी पढ़ी हैं और उसने अपने दीन की भी किताबें पढ़ी हैं, तो दूसरों के बारे में बताए तो आप उसे कहो वाह वाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह क्या बात कही है, सामने वाले की बोलती बंद कर दी। लेकिन जाहिर सी बात है कि भाई अपने दीन की किताब भी ज्यादा पढ़ी होगी उसने, तो जब अपने दीन पर ये ऐसी बातें कर रहा है तो आपको लग रहा नहीं है तो गलत बात बोल रहा है। बिल्कुल गलत बात नहीं बोल रहा मेरे हिसाब से, तो वो इस्लाम के हिसाब से बिल्कुल सही बातें कह रहा है वो। आप माने ना माने, मैं तो मानता हूं कि वो सही बातें कर रहा है बिल्कुल अपने इस्लाम के हिसाब से। आपकी मर्जी है, अगर भेद खुलता हुआ दिख रहा है आपको, गुस्सा आ रहा है कि भेद क्यों खोल रहा है ये, तो भाई अब इसमें हम क्या कर सकते हैं भाई, समझाओ अपने आदमी को, तुम्हारे ही मजहब का आदमी, तुम्हारी सरकार ने बुलाया भाई।
आप यानी एक पर, पर्सनल अपनी गर्ज जो है वो किसी पे भी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो डिपेंड वही बात है कि आप एक आलम है, एक आलम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप जो है ना वो बयान करें, जो भी है आपका उस हिसाब से चलें।
सर अब एक बच्चा है, वो इनकी ये स्पीच सुन रहा है, वो बच्चा कहता है कि मैं औरतों को रिस्पेक्ट दूं, ठीक है, उसके दिल में दोनों जेंडर्स के लिए जो है, दोनों जेंडर के लिए जो है वो रिस्पेक्ट है।
हम्म
वो इनकी स्टेटमेंट सुनेगा, वो कहेगा भाई नहीं मैं तो डॉक्टर के पास चला जाऊंगा, उसकी मर्दानगी पे सवाल आएगा, वो क्या सीखेगा, यूथ क्या सीखेगी इनकी बातों से?
हम्म हम्म। मैंने आपको वही बात की है ना, ये दो बातें ही हैं। तो आलम का ये काम नहीं है, जो भी है होता है नॉर्मली भी एक बंदा होता है कि मैं भी आपको देखूंगा ना पाँच मिनट तो मेरा भी दिल करेगा, <laughs> लेकिन बात ये है कि मैं बात कर रहा हूँ आपसे, ठीक है, मैं आपको उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देख रहा, तो मेरा क्यों दिल करेगा।
हाँ। हाँ, लेकिन आपका ये अपना पॉइंट ऑफ व्यू है ना कि आपने अपने जहन को, हाँ
अब अगर मेरी पर्सनल लाइफ पे जाएं फिर तो मैं बहुत फिट हूँ, अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह बच्चे भी हैं मेरे, ठीक है। डिपेंड करता है ना माइंड पे, मैं अगर माइंड और तरफ ले जाऊंगा फिर तो बनता है, वो अलग चीज़ है।
हाँ, ये आपके कंट्रोल में है ना माइंड, अल्लाह ताला ने आपके माइंड कंट्रोल में दिया।
कंट्रोल में है ये तो डिपेंड करता है आपके माइंड पे, आप क्या सोच रहे हैं, सोच पे डिपेंड करता है आपके।
हाँ, क्या वो इस तरह की बातें करके रेप को जस्टिफाई कर रहे हैं?
नहीं, ये तो नहीं कह सकते कि रेप को वो कर रहे हैं। वो मैंने आपको एक बात कर दी है ना छोटी सी कि आलम है, उनको ये पॉइंट ये पॉइंट आउट करना ही नहीं चाहिए था।
सर उनको यहाँ लाना चाहिए था या नहीं लाना चाहिए था?
नहीं नहीं नहीं, लाना तो चाहिए। एक आलिम हैं वो, मुसलमान लो, इतने लोगों को उन्होंने मुसलमान किया है, ठीक है, उनकी।
लेकिन उनको यहाँ
देखा, हर जगह इतने लोगों को मुसलमान किया, ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है उसकी। इतने लोगों को मुसलमान किया है, वो इनका अब्बू बन गया है। और रही बात रेप को जस्टिफाई करनी है, बिल्कुल वो करता है जाकिर नाइक, और वो इसके लिए इस्लाम का हवाला देता है। वो इस्लाम का हवाला देकर रेप को जस्टिफाई करता है, कहता है कि लड़कियां जिम्मेदार हैं इसके लिए, लड़के पर कोई जिम्मेदारी नहीं। सुनिए,
Hypothetically, you rape a girl and you murder her. And if the court of law in this world cannot prove, and then you truly repent, will Allah forgive you? And you say, most probably Allah will forgive you. Is this not injustice to the girl who was raped and murdered? And I would say no. If that girl doesn't dress up modestly, she is dressed up immorally, which people get excited and the rape is done, who's to blame? It is even the girl to blame. It is the girl who also has to follow the guidelines of the Quran. If she wore obscene clothes because of which the rape took place, then she is responsible.
और ये भी बात वो अपने इस्लाम के मुताबिक ही करता है। अब या तो मुसलमान कहें कि ये झूठ बोल रहा है, तो अगर झूठ बोल रहा है तो फिर ये आलिम कैसे हुआ? और अगर ये आलिम है यानी कि वो सही बात बोल रहा है जो इस्लाम में बताई गई है, तो बिल्कुल सही बात बोल रहा है। दोनों तरफ से फंसे हो गुरु।
अभी कल का उनका इंटरव्यू है जिसमें उन्होंने ये कहा है 20 मिनट तक अगर आप किसी औरत को मेकअप में देख लेते हो या टीवी एंकर्स की मिसाल दी है, 20 मिनट तक अगर आपको कुछ नहीं ना हो रहा तो आप डॉक्टर के पास जाएं। आप क्या कहेंगे इसके बारे में?
फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये कहूँगा कि आप ऐसा करें कि उनसे ये पूछें जो जितनी भी ऑडियंस है कि ये इसका इस्लाम के साथ क्या तल्लुक है। इस्लाम में तो कभी आपने देखा कि वो जो उसका जो उसने लिबास पहना होता है वो उसका फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखें कि उसका लिबास कैसा है। कभी आपने देखा वो किस तरह जब भी वो उसने I think आपने वो।
नहीं तो लिबास का इस्लाम से क्या मतलब है? क्या सऊदी अरब का लिबास ही इस्लामिक लिबास है? क्या उसको इस्लामिक लिबास कहेंगे? वो तो सऊदी अरब का लिबास है ना। हाँ, सऊदी अरब में इस्लाम है, ये अलग चीज है, लेकिन लिबास तो सऊदी अरब का है। और लिबास तो बिल्कुल जो लोकल कल्चर है उसके हिसाब से होता है। अब जो रेगिस्तान में जिस तरह के कपड़े पहने जाते हैं वो कपड़े बरसाती इलाकों में तो नहीं पहने जा सकते, वहां के अलग होंगे, वहां का पहनावा लिबास अलग होगा। मैदानी इलाकों में वो लिबास और बदल जाएगा।
ताजिकिस्तान है या कजाकिस्तान है, और कंट्री मैं भूल रहा हूं, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं, वहां पर तो साफ मना कर दिया, बोला कि ऐसा है कि हमारे देश का रिलीजन इस्लाम है, लेकिन कल्चर जो है वो इस इसी देश का है, तो सऊदी अरब का कल्चर हम नहीं करेंगे। तो उसने बुरके पर बैन लगा दिया, उसने सऊदी अरब के स्टाइल में कपड़े पहनने और ये करने वो सब बैन लगा, बोला कि इस देश में जो कल्चर है, जिस हिसाब से यहाँ कपड़े हम पहनते हैं, जो पहनते आए हैं सदियों से, वही कपड़े चलेंगे। वो दाढ़ी ओढ़ी सब पे बैन लगा दिया उसने, मुस्लिम कंट्री होते हुए। बोला कि सऊदी अरब का कल्चर हम क्यों अपनाएं यार, हमारा कल्चर है, हाँ मजहब हमारा इस्लाम है, उसको हम मानते हैं, लेकिन कल्चर तो हमारा अपना है ना। हम सऊदी अरब का कल्चर क्यों लेके आएंगे कि भाई उनके जैसे कपड़े पहनेंगे, उनके जैसी दाढ़ी रखेंगे, उनके जैसी मूछें नहीं रखेंगे, हम क्यों करेंगे ऐसा? हम अपने कल्चर पर रहेंगे, हाँ मजहब हमारा इस्लाम है। अब इन बेवकूफ पाकिस्तानियों को कौन समझा कि लिबास का इस्लाम से कोई मतलब नहीं, वो उस इलाके की जियोग्राफी से मतलब है, उस इलाके के कल्चर से मतलब है।
वो काबा शरीफ गया, उसने एहराम भी नहीं बांधा हुआ, पहना ही नहीं हुआ, उसने पता नहीं क्या एक लिबा जुब्बा पहना है, अदरवाइज़ उसने पैंट कोट पहना होता है।
अच्छा।
इस्लाम के साथ उसका कोई लिंक ही नहीं है। तो आपको ये बात जो जो ऑडियंस है आपकी, वो ये बात सोचे कि ये इस्लाम में जायज़ है या नहीं है। फिर
सर वो कहते हैं मैंने नॉन मुस्लिम्स को मुस्लिम करना होता है, इसलिए मैं ऐसा लिबास पहनता हूँ।
देखिए सेकेंडली बात ये है कि जो उनके जो मेंबर्स बैठे होते हैं ना, आप जब देखेंगे ना, उनके जो मेंबर्स बैठे होते हैं, उन्होंने वो जो जिस तरह स्क्रिप्टेड क्वेश्चन नहीं होते, वो होते हैं कि मैं यहाँ से हूँ, मैं वहाँ से हूँ, मैं इधर से हूँ। कोई ऐसा वहाँ पे ऑडियंस होती नहीं है जो वैसे ही आ जाए। ये तो आप माइंड से निकाल देना। और थर्ड वो जो बात कर रहा है कि 20 मिनट तक किसी औरत को देख के आप समझते हैं कि जो जनरेशन है यहाँ की, तो आपके माइंड में भी आपको पता है कि एक लड़का किसी लड़की को जब वॉच करता है उसके माइंड में क्या चल रहा होता है। ये तो आप पे डिपेंड करता है ना। अभी कोई लड़की जा रही है, मैं उसको देखता हूँ, मैं जिस नज़र से देखूँगा तो मुझे वो होगा। ये ये तो ज़रूरी नहीं है ना कि मैं, अल्लाह माफ़ करे, मेरे अंदर कोई बीमारी है जो मुझे कुछ नहीं हुआ। तो ये तो मैं सोचने में डिपेंड करूँगा कि मैं इसको देखूँगा, मेरे मेरी थिंकिंग क्या जा रही है उस लड़की को। अभी आपके सामने है, यहाँ पे घूम रही होंगी, हम भी यहाँ पर आए हैं, शॉपिंग करने आए हैं।
बहुत है।
तो ये तो उसने जो बात की है, ये तो अल्लाह माफ़ करे, ऐसा इस्लाम के साथ इसका कोई तल्लुक नहीं है। बल्कि इस्लाम में तो ये है कि अगर आपको कोई चीज़ नज़र भी आ जाए, झुका लें, तो ये थोड़ी है कि आप उसको देखेंगे बीस मिनट तक कुछ नहीं होगा तो आपको ये हो जाएगा।
अब जो थोड़े मैनर्स वाले लड़के हैं बेचारों को खुद पे शक होगा।
ये ये तो ऐसी बात नहीं है, ये तो उसको खुद भी सोचना चाहिए। ज़ाकिर नाइक इस टाइम वॉच कर रहा है, उसको खुद सोचना चाहिए कि उसने ये जो क्वेश्चन किया है, ये जनरेशन पे क्या इफेक्ट पड़ता है। ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, ये कॉमन सेंस की बात है।
हमारी यूथ को वो क्या सिखा रहे हैं आकर, ये बताएं, इतनी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स।
उस
यूथ को सिखा रहे हैं कि पाकिस्तान के जो लड़के हैं वो अपनी मर्दानगी साबित करें।
और साबित करने के लिए उन्होंने बता दिया कि जो शादीशुदा लड़कियां नहीं हैं वो बाजारू औरत हैं और पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। तो जो शादीशुदा लड़कियां नहीं हैं उनको उन्होंने बता दिया पब्लिक प्रॉपर्टी, और दूसरी तरफ लड़कों को बता दिया कि आप अपनी मर्दानगी भी साबित करें। अगर लड़की को देखकर आपको कुछ नहीं होता तो आप समझ लीजिए कि आप बीमार हैं। तो ये तो लड़के और लड़कियों में तो ये तो अब अब सोच लीजिए भैया पाकिस्तान में क्या होने वाला है। वैसे ही पाकिस्तान बदनाम है।
यूथ तो उसको मुझे तो लगता है जो फ़ैन थे वो भी अब गालियाँ दे रहे होंगे जो उसने बात की है।
हाँ बड़ा ट्रोल, हाँ बिल्कुल।
मैं भी आप भी फ़ैन हो तो अब उसको आपने
मैं तो कभी भी नहीं थी भाई, मुझे पता था कि वो ऐसी स्टेटमेंट्स देते हैं।
नहीं, इस तरह तो माइंड में नहीं लेके जा सकते कि, कि इस तरह के भी कर सकते हैं। देखिए ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड वीडियोस उनकी क्लिप पड़ी हुई है जो मैंने भी सुनी है, आपने भी सुनी होगी, जो ये ऐसा तो बिल्कुल बनता भी नहीं है इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से और इस तरह के पॉइंट ऑफ व्यू से। फॉर एग्जांपल यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में आपको पता है कि को एजुकेशन है। अब वहाँ पे ये होगा कि आप बैठेंगे तो बीस मिनट तक वहाँ पे तो तकरीबन मेरे ख्याल से पूरा पूरा दिन आप स्टडी करते हैं, तो ऐसा तो नहीं होता कि आप बोलो कि वहाँ पे तो बीस घंटे भी बैठ जाते हैं, तो अब वहाँ पे कुछ नहीं होता, हम स्टडी करके वापस आ जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम बीमार हैं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। अब बीस मिनट तो उसने बात की है, यहाँ पे तो मेरे ख्याल से बीस बीस दिन मतलब स्पेंड हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि डिपेंड करता है आपकी थिंकिंग पे कि आप किस लड़की को किस लेवल पे किस पॉइंट ऑफ व्यू से वॉच करें। अगर आप उसको ऐसे कॉन्टीन्यूसली देख रहे हैं तो वो लड़की आपको ऐसे रिएक्ट करती है तो फिर भी मेरे ख्याल से नहीं होता जो वो ये बात कर रहा है कि बीस मिनट तक ऐसा उसको मेरे मुझे तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये प्रॉब्लम उसके साथ है।
अच्छा।
ये उसने अपनी बात शेयर की है, क्योंकि जो बंदा जैसे होता है ना, जो बंदा जैसा होता है वो दूसरों के लिए ऐसे ही सोचता है।
हाँ।
अगर मेरे अंदर कोई प्रॉब्लम है, मैं दूसरों के लिए भी ये सोचूंगा हो सकता है ये बंदा चोर है तो मैं भी चोर हूँ तो वो भी, ऐसा नहीं होता। उसके साथ प्रॉब्लम है, वो किसी हकीम से इलाज करवाए, वो हमारे पे ना वो अटैक करे कि जो जो जनरेशन है वो ज़्यादा वो करेगी, वो बात को बुरी मांगेगी। उसको ये सोचना चाहिए कि उसकी खुद की फ़ैन फॉलोइंग कम हुई है, अदरवाइज़ उसने ये बातें करके अपने ही ऊपर जो है ना वो अनफॉलो करवा दिया सारों को। जी
सर, जाकिर नाइक को हमारी स्टेट की तरफ से इनवाइट किया गया था, ऑफिशियल तौर पर उनको दावत दी गई थी। जब वो यहाँ पर आए हैं अवाम ने कोई कसर नहीं छोड़ी, इतने अच्छे तरीके से उनका इस्तकबाल किया गया है, उनको हाई लेवल की सिक्योरिटी दी गई है, उन पर फूल फेंके गए हैं, हाथ पाँव उनके चूमे गए हैं। और पाकिस्तान, यकीन करें आप, पाकिस्तान के अंदर खड़े होकर उन्होंने पाकिस्तान को ट्रोल किया है, कहा है लाइव खड़े होकर कहा है मुझे पाकिस्तान की सिटीजनशिप चाहिए ही नहीं है भाई, और बीच में कंडीशंस भी रख दी हैं। ये मुझे बताएगा कि इस्लामिक प्रीचिंग के लिए उनको बुलाया है, वो तो औरतों पर ही लेकर बैठ गए हैं सारी स्पीचेस, इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखें जी, ये जो फर्स्ट जो ये यहाँ पर आए थे ना पाकिस्तान में, जो इन हुए हैं, आपको शायद पता हो या ना पता हो, जब आपको पता है जो आ, हमारा जो सामान जो लोड हो जाता है तो उसके चार्जेस देने पड़ते हैं।
पीआईए
अब मुझे ये बताएं कि आप इतने बड़ी पर्सनैलिटी, सेलिब्रिटी, आपके पास इतना पैसा हो, जो आपका चैनल भी अपना हो, फिर आप इस तरह की चवली मारें कि उन्होंने मेरे से पैसे चार्ज दिए, इंडिया में होता मेरे से पैसे ही ना लिए जाते, ये किस तरह की थिंकिंग है? आप
फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट ऑफर तो की थी
जी, वो कह रहे थे कि मुझे टोटली डिस्काउंट दो, ऐसा नहीं होता। अगर आपकी इतनी बड़ी पर्सनैलिटी है, आप सेलिब्रिटी हैं, तो ये अब नहीं है, अब वो जॉब कर रहे हैं, उनकी जो ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो तो पैसे चार्जेस करेंगे करेंगे।
और माफ़ी पता उन्होंने कैसे?
और बिल्कुल करना भी चाहिए यार, इसमें क्या दिक्कत है? प्रोफेशनल सर्विसेज हैं और उसमें स्टेट गेस्ट क्या होता है, बिल्कुल होना चाहिए। और इतने पैसे आप कमा रहे हो, अब शाहरुख खान कहे कि जी मेरा लगेज, मेरी टिकट सब कुछ फ्री होनी चाहिए, क्यों होनी चाहिए? आप सक्षम हो देने में, फ्री तो उनका होना चाहिए जिन बेचारों के पास कुछ नहीं, जो सक्षम है देने में उसमें क्या दिक्कत है? और रही बात जिस तरह की बातें जाकिर नाइक कर रहा है, देखिए मैं हमेशा से कहता हूं कि वो इस्लाम का हवाला देकर कह रहा है, वो इस्लाम के मुताबिक कह रहा है। अब कुछ लोगों को जो मुसलमान हैं वो मेरी बातें सुनकर बुरी लगेंगी, लेकिन भाई देखो तो फिर उसको जाके बोलो ना कि तुमने किस हदीस से रेफरेंस लिया है, किस कहां पर लिखा है कुरान में ऐसी बातें, क्योंकि वो आपके मजहब को बदनाम कर रहा है। फिर उसका बाइकआउट करना चाहिए आप लोगों को। आप लोग उसके खिलाफ प्रोटेस्ट निकालो, पाकिस्तानियों प्रोटेस्ट निकालो कि ये मुसलमान नहीं है। और अगर आप लोग प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हो, इट मींस कि आप लोग छुपाना चाहते हो। वो बातें फिर सब सही बोल रहे हैं फिर, और बिल्कुल वो बातें इस्लामिक लिहाज से सही हैं, और मैं तो मानता हूं कि बिल्कुल सही है, इस्लामिक लिहाज से वो सारी बातें सही बोल रहा है, तभी कोई कुछ नहीं बोल रहा वहां पर। कौन सा मौलाना आ गया इसके खिलाफ बोलने कि नहीं तूने ये बात गलत की, तूने ये बात गलत की, तूने ये बात गलत की? नहीं की। सब जानते हैं कि उसने सही बात की है फिर, क्योंकि वो फिर हदीस का हवाला दे देगा, फिर वो सब बताने लगेगा और आपके पास कोई काट नहीं रह जाएगी। अब बस दिक्कत ये हो रही है कि मामला एक्सपोज हो रहा है, इसकी वजह से मामला एक्सपोज हो रहा है, दुनिया मजाक बना रही है, दुनिया हंस रही है। आपको लग रहा है कि अरे यार ये काम भी पाकिस्तान में ही आकर करना था इसे।
तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।